Hello friends, welcome to my channel ice everywhere. दोस्तों, हम सब लोग जानते हैं कि हमारे जीवन में ऋतुओं का बहुत ही महत्व है, एक के बाद एक वो चलते रहते हैं। दोस्तों, गर्मी के सीज़न में हम ठंडा पानी का यूज़ करते हैं और सर्दी के सीज़न में हम गर्म पानी का यूज़ करते हैं। लेकिन दोस्तों, आपने कभी सोचा है कि गर्मियों में नल से ठंडा पानी क्यों निकलता है और सर्दियों में नल से गर्म पानी क्यों निकलता है? आखिर ऐसा क्यों होता है? दोस्तों, आप सभी ने ये बात देखी होगी, लेकिन आपने इनके बारे में जानने की कोशिश की नहीं होगी। तो दोस्तों, कोई बात नहीं, आज की ये वीडियो देखते रहिए। आज की ये वीडियो में मैं आपको इसी टॉपिक पर बात करूंगा। लेकिन दोस्तों, शुरू करने से पहले अभी तक आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं की है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बाजू में दिए गए बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, जिससे मेरी आने वाली सभी technical and non technical video की नोटिफिकेशन जल्दी से मिले। दोस्तों, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है और जिन जिन लोगों ने सब्सक्राइब किया है उनका बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलो शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं कि धरती है वह ऊष्मा की कुचालक होती है। इसका मतलब है कि धरती के अंदर जितना भी पानी है उस पर हमारे बाहरी वातावरण का कोई भी असर नहीं होता है, कोई इफेक्ट नहीं होता है। इसका मतलब ये है कि धरती के अंदर के पानी का तापमान एक जैसा ही रहता है, फिर चाहे बाहर सर्दी हो या गर्मी, अंदर के तापमान में कोई भी चेंजेस नहीं होता है, कोई भी इफेक्ट नहीं होती है। दोस्तों, अब आपको ये डाउट होगा कि गर्मी के सीजन में ठंडा पानी और सर्दी के सीजन में गर्म पानी हमें क्यों लगता है, नल से वो क्यों निकलता है। तो दोस्तों, इन सभी बातों के पीछे ये रीज़न है, सर्दियों के मौसम में हमारे वातावरण का तापमान काफ़ी ज़्यादा कम होता है और वही उसकी तुलना में धरती के पानी का तापमान ज़्यादा होता है। अब जब हम बाहरी वातावरण में रहते हैं तो हमारे शरीर का तापमान पानी के तापमान से कम होता है। तो दोस्तों, इसलिए हमें कोई भी कम तापमान चीज़ गर्म लगती है, क्योंकि जब कोई कम तापमान वाली चीज़ किसी ज़्यादा तापमान वाली चीज़ को छूती है तो वह उसे गर्म लगती है। और पूरे पूरा ऑपोजिट गर्मियों में होता है, क्योंकि उस समय वातावरण का तापमान और हमारे शरीर का तापमान धरती के पानी के तापमान की तुलना में ज़्यादा होता है। दोस्तों, इसी वजह से गर्मियों में हमें नल का पानी ठंडा लगता है, क्योंकि जब कोई ज़्यादा तापमान वाली चीज़ किसी कम तापमान वाली चीज़ को छूती है तो उसे ठंडी लगती है। तो दोस्तों, ये वीडियो से आपको पता चल गया होगा, अच्छी तरह समझ में आ गया होगा कि गर्मियों में हमें नल का पानी ठंडा और सर्दियों में नल का पानी गर्म क्यों लगता है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो की इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो की इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करना मत भूलें।
दोस्तों, कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको इनके बारे में क्या मानना था। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। अगले वीडियो के साथ मिलते हैं, तब तक थैंक यू.